हाई एब्रिवन कैसे हैं आप सब उम्मीद करते एकदम ठीक होएंगे दोस्तों आज हम एक बुक करने वाले हैं गैस लेंडर यानि आप अपना मुबाइल फोन से ऑनलाइन ही आप गैस लेंडर घर बैठे कैसे बुक कर सकते हैं वो भी कैस ओन डिलिवरी के माध्य हम सेगे त सबसे पहले आपको इंडियन ओइल वन ये जो अप्लिकेशन है इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है उसके बाद ओपन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आता है यहाँ पर आपको टर्म सें कंडिशन अलाओ कर देना है अब यहाँ पर देखेंगे इस तरह से आपको इस option पर क्लिक करना है तो यहां पर आप देखोगे एक login पेज आ जाएगा जहां पर आपको आपका mobile नमबर और आपका जो पासवर्ड है उसको डाल करके login करना है अगर आपका ID नहीं बना हुआ है तो यहां don't have an account के option पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर mobile नमबर आपको फिल करना है उसके बाद यहां पर आपको email ID दे देना है और यहां पर first name और last name आपको फिल कर देना है उसके बाद terms and conditions को accept कर लेना है और register के option पर क्लिक करेंगे तो आपका ID बन जाएगा फिलाल मेरा ID बना हुआ है तो मैं login के option पर क्लिक करता हूं और यहां पर mobile नंबर और आपका जो ID का password है उसको डालके login हो जाएंगे तो यहां पर देखेंगे आपका card आजाएगा खुल करके आपका card पर जो भी नाम होगा वो नाम इस तरह से शोग कर गया जाता है उसके बाद में जो आपका gas agency है उसका नाम यहां पर आएगा अब यहां पर delivery के दो यहां पर option दिए गए जिसमें normal delivery वह हता है जैसे आपके address पर एजेंट आता है उसको पेमेंट दे करके आप gas receive कर सकते हैं तूसरा option है prefer delivery यानि online payment करके gas मंगा सकते हो तो मैं यहां पर पहला option चूज रहने देता हूँ अब पेस को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपका gas कितने का है वो रेट यहां पर इस तरह से शोग करके आएगा और हाँ दोस्तों यह प्यारा सा subscribe बटन दबा करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और यहां पर आपको LPG ID आपका शो होगा अब इस पेस को और नीचे स्क्रॉल करेंगे जिसमें consumer number name mobile number email और आपको shipping address देखने को मिलता है जिस address पर आपको gas ship होगा उसके बाद order now के option पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपका order confirm हो गया है और नंबर एक देखने को मिल जाता है उसके बाद में यहां पर payment detail के option में जितना payment आपको 20 लग रहा है SGST या CGST जो भी है वह यहां पर इस तरह से शो करके आजाता है उसके बाद total amount जितना है वह यहां पर शो करके आएगा आप चाहें तो यहां से online भी payment करके गैस मंगा सकते हैं अब आपको इस app को close कर देना है और 15 मिनट बाद फिर से जब आप इस app पर आएंगे तो सबसे पहले आपको dashboard पर आपका invoice create हो करके आजाता है जिसमें booking reference नंबर वगएरा यहां पर show करके आजाता है यानि आपका गैस अब book हो चुका है सफलता पूरवक इसके उपर क्लिक करेंगे तो जिस date में आपका गैस book हो है वो date show करके आएगा उसके बाद जो agent आपको ले करके आएगा गैस वो agent का नाम show करके आएगा अब इसके बाद यहां पर call का option मिल जाता है जो की बहुत अच्छा feature है इसके उपर क्लिक करेंगे तो direct आप यहां पर जो agent लेकर आएंगे आप इनसे बात कर सकते है उसके बाद एक option और मिलता है track delivery तो इसके उपर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको map खुल करके आ जाता है जिसके माध्यम से आप अपना gas delivery को track कर पाऊगे तो इस तरह से जो है आप घर बैठे Indian gas lender book कर सकते हैं बहुत आसानी स है हां तो दोस्तों यह वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को like कर दे और इस वीडियो को अपने परिवार में दोस्तों में शेयर जरूर कर दे और हमारे इस चैनल को subscribe भी कर लें ताकि आगे की कोई भी updates अगर आती है तो आपको मिलता रहे तो मिलते है को और नई वीडियो में तब तक के बाए जाएंगे